प्रदेश में December में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस BJP सरकार को पिछले पांच साल के कामों को लेकर घेरने में जुट गई है। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता Abhay Dubey ने सोमवार को शिमला में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर महंगाई और बेरोजगारी को भाजपा का भाई बताया है। उन्होंने कहा कि महंगाई पर हिमाचल की जनता ही अंकुश लगा सकती है। Abhay Dubey ने कहा कि देश में महंगाई व बेरोजगारी चरम पर है। दो चार लोगों के अलावा आम जनता के बुरे दिन आए हैं। चार सितंबर को महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ दिल्ली में महारैली होगी, जिसमें देश भर से कार्यकर्ता जुटेंगे। जनता ने जिस तरह से उपचुनाव में भाजपा को हराया है, वैसे ही विधानसभा चुनाव में भी BJP को हराएगी। महंगाई और बेरोजगारी पर अंकुश लगाने का यह एकमात्र तरीका है। Himachal Pradesh में हुए उपचुनाव में BJP की करारी हार हुई है, जिसके बाद पेट्रोल डीजल के दामों में कमी की गई। कांग्रेस की सरकार बनने पर जनता को महंगाई बेरोजगारी से राहत दी जाएगी।
भारतीय जनता पार्टी के दो भाई, बेरोजगारी और महंगाई। Himachal Pradesh के नागरिकों से आज मैं अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की तरफ से आग्रह करने आया हूं कि इस भारतीय जनता पार्टी की हार के आगे महंगाई पर जीत है। हिमाचल के वासियों, आपने उपचुनावों की हार भारतीय जनता पार्टी की जो हुई थी तीनों विधानसभा और लोकसभा की, उसमें आपने ये सबक सिखा दिया था कि भारतीय जनता पार्टी जब जब हारती है वो महंगाई पर लगाम लगाती है। आपने चुनाव हराए तो कुछ हद तक पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी केंद्र की सरकार ने कम की थी। मेरा हाथ जोड़कर विनम्र आग्रह है कि आज भारतीय जनता पार्टी को Himachal Pradesh में हराइए और समूचे देश में आप महंगाई से निजात पाइए। आप फिर अगर चार सौ दस रुपये का गैस सिलेंडर पाना चाहते हैं, एक हज़ार रुपये से अधिक हो गया।
News desk N1Live.